नमस्कार प्रिय दर्शकों, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल में। प्रिय दर्शकों, आज फिर एक नई कहानी और एक नई वीडियो लेकर के हाजिर हुए हैं। प्रिय दर्शकों, आज की कहानी बड़ी ही ज्ञानवर्धक और बड़ी ही रोमांचक है। इस कहानी का शीर्षक है, भगवान श्री गणेश को तुलसी क्यों नहीं चढ़ाते। भारत में पूजा पाठ का अपना ही एक महत्व है। यहाँ देवी देवताओं की पूजा के लिए कई प्रकार की सामग्री चढ़ाई जाती है और तुलसी भी उन्हीं में से एक है। तुलसी को सबसे पवित्र पौधा माना गया है। वहीं आपको जानकर हैरानी होगी कि एक भगवान ऐसे भी हैं जिनको तुलसी के पत्ते नहीं चढ़ाए जाते हैं। वो देवता हैं भगवान गणेश। इसके पीछे के रोचक तथ्य को जानने के लिए कहानी सुने। एक बार की बात है, भगवान गणेश गंगा के किनारे तपस्या कर रहे थे। उसी दौरान देवी तुलसी अपनी शादी की इच्छा मन में लिए यात्रा पर निकली। यात्रा के दौरान उनकी नज़र गंगा के किनारे तपस्या करते हुए भगवान गणेश पर पड़ी। भगवान गणेश एक सिंहासन पर बैठकर तपस्या कर रहे थे। उनके पूरे शरीर पर चंदन लगा हुआ था। उन्होंने जेवर पहने थे, फूलों की माला पहनी हुई थी। भगवान गणेश को देख देवी तुलसी आकर्षित हो गई और उनके सामने शादी का प्रस्ताव रखा। देवी तुलसी द्वारा तपस्या भंग होने से भगवान गणेश गुस्से में आ गए और शादी का प्रस्ताव ठुकरा दिया। इस बात से देवी तुलसी को भी बहुत गुस्सा आ गया। उन्होंने भगवान गणेश को श्राप दिया कि उनकी दो शादी होगी, वो भी उनकी इच्छा के बिना। इससे भगवान गणेश और क्रोधित हो गए और उन्होंने भी देवी तुलसी को श्राप दिया कि उनकी शादी किसी असुर से होगी। यह सुनकर देवी तुलसी बहुत दुखी हुई और उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ। उन्होंने भगवान गणेश से माफ़ी मांगी। भगवान गणेश ने माफ़ी को स्वीकार किया और कहा कि श्राप तो वापस नहीं लिया जा सकता, लेकिन तुम भगवान विष्णु और श्री कृष्ण की प्रिय बनोगी। भविष्य में तुम्हें पवित्र पौधे के रूप में पूजा जाएगा, लेकिन तुम्हें मेरी पूजा में शामिल नहीं किया जाएगा। कहानी अच्छी लगी हो तो आप ज़रूर से ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you, धन्यवाद।